टाट होती है और हम एक लड़की को देखते हैं जिसका नाम एना था वो अपने कमरे में बेटके गिटार बजा रही थी तब ही वहाँ उसके स्टेप फादर आते हैं और एना को एक जोरदार थवड़ मारते हैं और इसके बाद वो उसके साथ चबजस्ती घपागप करने की खुद को बचाने के लिए उन्हें धका देती है पर धका लगने की वज़े से एना के फादर किसिनु की लिचीज से टकरा जाते हैं और उनका गला काट जाता है और उनकी वही पर मौत हो जाती है इसके बाद पुलिस एना को आरेस कर लेती है कोट में एना खुद को फ्रेंक को देखते है वो उन लड़कियों को कहता है कि तुम सब को यहां के रूल फॉलो करने होंगे और अगर तुमने रूल तोड़े तो तुम्हें कड़ी सजा दी जाएगी इसके बाद एना अपने सेल में जाती है जहां उसकी मुलाकात जैनी नाम की एक लड़की से हो यहां जाती है चो वाइट गुरूप की लीडर थी वो एना से कहती है कि तुम हमारे गुरूप में सामिल हो जाओ पर एना उसकी बात नहीं मानती इसलिए कोड aligned हो जाती है एक बार जब एना सफाई करे थी तब ही वहाँ कोडी आती है और अपने ग्रूप के साथ मिलकर एना को मानने लगती है क्योंकि एना ने उसकी बात नहीं मानी इसके बाद एना फ्रेंक के पास चाती है और फ्रेंक से वह कोडी की सिकायत करती है पर फ्रेंक उसकी बात पर ध्य प्रवाइना चाहता है इसलिए वो वहाँ से चली जाती है और अपने सेल में बैठके रोने लगती है जैनी उसे कहती है कि यहां तुम्हें इन सब की आद़त डालनी होगी और यह कहके वो एना के करीब आ जाती है और उसे किस करती है एना को भी अच्छा लगता है और इसके के बाद वो दोनों सुरू हो जाती है अगले दिन एना काम कर रहे थी तभी ब्लेक ग्रूप की एक लड़की एना के पास आती है और उसे परेशान करने लगती है अब एना को समझा जाता है कि अगर उसे यहां सेफ रहना है तो उसे कोई भी एक ग्रूप में जोइन होना प कमज़र की यहां कोई जगा नहीं इसलिए अगले दिन एना ब्लेक ग्रूप की एक लड़की से मार पिट करती है लेकिन तब भी वहां गाड आ जाते है और एना को पकड़ के अपने सास ले जाते है एना ने जेल का रूल तोड़ा था इसलिए उसे उसकी सजा मिलती है एना तो इस बार एना मान जाती है और फ्रेंक उसके साथ कहपागप करता है एना अब समझ गई थी कि यहां रहने के लिए उसे कैसे सर्वाइव करना है इसके बाद वो गौड़ी के पास जाती है और दोनों मिलकर ड्रक्स लेते है और इसके बाद वो दोनों खपागप करते है अगले दिर ब्लेक ग्रूप की वही लड़की एना से बदला लेने आती है, जिसे एना ने पहले माला था, यहां दोनों ग्रूप के बिच लड़ाई हो जाती है, इस लड़ाई के लिए फ्रेंक एना को ही ब्लेम करता है, क्योंकि वो उसके साथ मज़े लेना चाहता था, यहा ब्लेक ग्रूप को जब पता चलता है, क्योंकि वो उसे बदला लेने आती है, और इना को गंदी वाली पीटाई करती है, इना अब पूरी तरह से नसड़ी बन गई थी, जेल में उसे दो लड़किया मिलती है, जो हर वक्त नसे में रहती है, इना भी उनके साथ मिल जाती है और पूरा दिन नसा करने लगती है, एक दिन जेनी उसे समझाने की कौसिस करती है, पर इना उसकी बात को एग्नोर कर देती है, इना अब नसे में बलेक ग्रूप से लड़ने जाती है, और वहां उनके बीच गंदी वाली फाइट हो जाती है, इस फाइट का इलजाम इना प उनके साथ फ्रेंक भी था, एना यहां खुद को मारने की कौसिस करती है, पर एक गार उसे रोख लेता है, और एना को फिर से ठंडे सेल में बंद कर दिया जाता है, अब एना ड्रग्स की एडिक्ट हो गई थी, और ड्रग्स ना मिलने की वज़े से वो बीमार होने लगती ह एक बार जब उसे खाना दिया जाता है, तब वो खाने की प्लेट को तोड़के अपने आद की नस काट लेती है, पर एक गार उसे देख लेता है, और उसकी जन बच जाती है, एना को अब कई दिरों तक मेडिकल रूमें रखा जाता है, जहां पर जेन नाम की नर्द उसका पाच्छे से ख्याल रखती है, ठीक होने के बाद एना अपने सेल में जाती है, और अपने सॉल्डर पर बनने टैटू को मिटा देती है, कोने को जब ये पता चलता है, तो वो उस पर बहुत गुशा हो जाती है, और एना का गाल कार लेती है, एना जब मेडिकल रूम में हो और उसे कहती है कि वो उसकी सचाई सबको बता देगी तो फ्रेंक जेन को मार देता है एना को जब ये पता चलता है कि जेन को फ्रेंक ने मार दिया है तो उसे बहुत दूख होता है अगले दिन फिर से फ्रेंक एना के साथ कपागब करता है एना अब फ्रेंक से परेशान हो ग करता है तब एना सब कुछ रेकॉर्ड कर लेती है फिर कुछ दिनों बाद सीनियर पुलिस चब कैदियों से पूछ दाश करने आती है तब एना उन्हें फ्रेंक का वीडियो दिखाती है जिसमें फ्रेंक एना को पेल रहा था इसके बाद फ्रेंक को अरेस्ट कर लिया जाता है और एना को सीनियर आफिसर माफी मंगते हैं और इसके बार एना को जेल से रिहा कर दिया जाता है और यही पर यह मूवी एंड हो जाती है